सबसे पहले नए साल की सभी भिवंडी वासियों को मैं शुभकामनाएं देता हूं। जिस तरीके से पिछले दो साल से 2020, 2021 कोरोना की लहर, पहली लहर, दूसरी लहर, अभी और तीसरी लहर जो है जिसमें omicron ये नया वेरिएंट कोरोना का आया है, सभी लोगों ने 2020 में भी और 2021 सभी लोगों ने अच्छी तरीके से उसका पालन किया, खास करके भिवंडी के लोगों में। आवाम कोरोना के लेके बहुत पैनिक थी, बहुत सब लोग घबराए हुए थे, लेकिन पुलिस प्रशासन और बाकी महानगर पालिका और बाकी के एजेंसीज ने मिलके बहुत अच्छी तरीके से लोगों में जन जागृति हुई। सैनिटाइज़र, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग, इसका जो है बहुत अच्छी तरीके से लोगों ने ये चीज़ को समझा और अपने यहाँ जो डेथ रेशो है कंपेरेटिवली बहुत कम हुआ। दरमियान जो नए जो अलग अलग त्यौहार हुए थे, जैसे गणपति है, जैसे रमज़ान ईद है, बकरी ईद है, मुहर्रम है, ये सभी त्योहारों में सभी हिंदू मुस्लिम भाइयों ने साथ दिया। गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन है, सरकार की जो गाइडलाइन है उसका पालन किया और उसके तहत एक अच्छा माहौल जो है भिवंडी में बन रहा है और कोई किस्म की घटना यहाँ पे अनुचित घटना जिसकी वजह से गांव का माहौल बिगड़े ऐसी हुई नहीं। इसमें सभी जो अमन कमेटी के लोग हैं, सभी हमारे पुलिस ऑफिसर्स है, कांस्टेबल मेरे से लेके कांस्टेबल तक, हमारे दोनों एसीपी, सभी सीनियर पीआई, बाकी के पीआई, पीएसआई, एपीआई, हमारे वरिष्ठ अधिकारी और जनता का इसमें बहुत बड़ा सहयोग है। इसका ही नतीजा है कि आज एक बाकी जगह से इतना पॉपुलेशन होने के बाद भी भिवंडी में एक लगभग जो कोरोना का जो चल रहा है अभी तीसरी लहर का, उसमें भी लोग दिख रहे हैं कि भाई ये ये चीज़ करनी चाहिए, ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। रात के समय जो पहले ज़्यादातर दुकानें खुलती थी, तो हमने उसका अवेयरनेस किया तो अभी जल्दी लोग शॉप्स वगैरह बंद कर देते हैं। दूसरी बात, जो बड़े गवर्नमेंट की गाइडलाइन में जो बड़े बड़े प्रोग्राम है उसमें भी जो है फिफ्टी होटल्स में फिफ्टी परसेंट ही लोग ऑक्यूपेशन जो है वो जो है ऑक्यूपाइड हो सकते हैं। दूसरी बात यह है कि शादी ब्याह के मामले और दूसरी जगह पे भी वो लिमिटेशंस उसमें रखे गए। तो ये सब नियमों का पालन जो है ये आम जनता ने करना चाहिए। और आने वाला जो तीसरी लहर omicron की बोल रहे हो, जिसमें बहुत बड़े पैमाने पे वो फैल रहा है, तो अभी लोगों में ऐसा लगता है कभी कभी कि भाई ये सब ख़त्म हो गया, लेकिन omicron जो है वो बढ़ता जा रहा है। उसके स्ट्रिक्ट जो जिसे बोलते हैं कि रूल्स जो है वो आने वाले, तो इसके लिए हमें तैयार रहना है। भिवंडी के जनता ने पुलिस को बहुत साथ दिया है और इसके पहले भी दिया और आगे भी देंगे, ऐसी मैं आशा व्यक्त करता हूँ। और सभी जो मेरे पत्रकार भाई है और इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया है, उनको भी मैं नए साल की सबको शुभकामनाएं देता हूँ। तीसरी लहर में लहर से फाइट करते हुए हमें अच्छी तरीके से ये कोरोना को कोरोना का खात्मा करना है और हमारी सभी हमारे भाइयों बहनों की और सभी फैमिली मेम्बर्स की, हमारे रिश्तेदारों की हमें जान बचानी है। तो इसके लिए ये जो गवर्नमेंट के गाइडलाइन का पालन होना ज़रूरी है और मैं आशा करता हूँ आने वाले दिनों में सभी जगह पे अच्छा माहौल रहेगा। पुलिस और जनता का बहुत अच्छी तरीके से ताउन रहा है, अभी भी आगे आगे भी ताउन रहेगा। मैं सभी भिवंडी शहर वासियों को एक बार फिर नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। शुक्रिया।